हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। चलिए आज जो है हम ग्राफ खींचने वाले हैं। Graph of graph of y is equal to cosec inverse of graph of y is equal to cosec inverse of cosec x, cosec inverse of cosec x। तो चलिए ग्राफ खींचते हैं, समझिएगा ध्यान से। सबसे पहले देखिएगा ध्यान से, एक चीज समझाता हूं मैं आपको, देखिएगा ध्यान से। देखिए cosec x को इनपुट क्या मिलेगा, x belongs to r minus x is equal to n pi। क्यों, समझिएगा ध्यान से। Cosec x जो होता है, cosec x क्या होता है, cosec x जो होता है वो वन अपॉन में sin x के इक्वल होता है। Cosec x क्या होता है, वन अपॉन में sin x। अब cosec चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि भैया तू जीरो मत हो जाना, जिस दिन तुम जीरो हो गए ना उस दिन मैं अनडिफाइंड हो जाऊंगा। मतलब sin x की वैल्यू क्या नहीं हो सकती, sin x की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, मतलब x की वैल्यू क्या नहीं हो सकती, n पाई नहीं हो सकती। तो हर एक रियल नंबर हो सकता है, बस x is equal to n pi को छोड़ के। तो cosec का डोमेन क्या आ गया, cosec का डोमेन आ गया x is equal to r minus n pi। हर एक रियल नंबर हो सकता है, बस x की वैल्यू n पाई नहीं हो सकती। जब cosec को इनपुट मिला r minus N पाई, तो cosec output कहां से कहां देगा, cosec की रेंज होती है क्लोज इंटरवल माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इंफिनिटी। Cosec की रेंज क्या होती है, ओपन इंटरवल माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इंफिनिटी। तो माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इंफिनिटी। तो cosec output जो देगा वो देगा माइनस इंफिनिटी से minus one close union close interval one से इंफिनिटी। जो cosec का आउटपुट था वो cosec inverse का इनपुट बन गया। तो cosec inverse को इनपुट क्या मिला, माइनस इंफिनिटी से minus one close union close interval one से इंफिनिटी। आज cosec inverse को अपना पूरा डोमेन मिल रहा है, तो cosec inverse जो प्रिंसिपल रेंज देगा अपना पूरा देगा। तो y belongs to, y belongs to close interval minus pi by two से पाई बाई टू जीरो को छोड़कर। तो डोमेन क्या हो गई इस फंक्शन की, r minus N पाई, और रेंज क्या हो गई, हर एक रेंज हो गई y belongs to close interval minus pi by two से पाई बाई टू जीरो को छोड़कर। अब ग्राफ खींचते हैं तो देखिए इसके पीवीआर में निगेटिव वैल्यू भी है, निगेटिव वैल्यू भी है और पॉजिटिव वैल्यू है। देखिए माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू जीरो को छोड़कर, तो ग्राफ जो है एक्स एक्सिस के ऊपर भी बनेगा और ग्राफ जो है एक्स एक्सिस के नीचे भी बनेगा। और बनाना क्या है, पहाड़, y is equal to zero, y is equal to pi by two और y is equal to minus pi by two. अब बिल्कुल तसल्ली से आराम से सुनिएगा, तसल्ली से। अब देखिएगा ध्यान से ग्राफ कैसे बनाएंगे। देखिए जहां जहां साइन जीरो है वहां वहां हटा देना उस, उस पॉइंट को। तो देखिए ध्यान से ग्राफ कैसा बनेगा, यहां पे होल आएगा, होल आएगा, होल आएगा, बनाना पहाड़ ही है, होल आएगा, होल आएगा, होल आएगा, होल आएगा, ऐसा ग्राफ बनेगा। ये किसका ग्राफ है? Y is equal to cosec inverse of cos x का। अब देखिए ध्यान से पॉइंट्स लिख लेते हैं तो ये आपको नजर आएगा zero, pi by two, pi, three pi by two, ये टू पाई, ये फाइव पाई बाई टू, ये थ्री पाई, ये सेवन पाई बाई टू और ये फोर पाई। ये वाला पॉइंट क्या हो गया? Minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, minus two pi, minus का फाइव पाई बाई टू। अब देखिए ग्राफ की इक्वेशन लिखनी है, इसके बॉडी पे लिख दीजिए। आपको पता है कि जब लाइन एक्यूट एंगल बनाता है तो y is equal to x minus c और लाइन ऑब्ट्यूज एंगल बनाता है तो y is equal to c minus x। अब तो रट गया होगा, तो इसका y बराबर x minus zero तो x, y is equal to pi minus x, y is equal to x minus का two pi, y is equal to three pi minus का x, और ये y is equal to आ जाएगा, एक्यूट एंगल बना रहा है तो x minus का फोर पाई। सुनिएगा मेरी बातों को ध्यान से, ये वाला y is equal to minus pi minus x, y is equal to minus two pi minus का x आ जाएगा। तो यहां तक मेरे समझ से कोई डाउट नहीं आना चाहिए। फिर से आप देखिए पीरियोडिक फंक्शन है ये with period two pi, many one function है, तो मेरे समझ से आपको ग्राफ खींचना सीख गए होंगे। Graph of y is equal to cosec inverse of cosec x। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में अगले ग्राफ के साथ। अपना ध्यान रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। चलिए।